सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस वीडियो में मैं आपको Copyright क्या होता है, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। Copyright देखिए, जब आप किसी की बुक को, किसी की फ़ोटो को जो किसी ने बहुत मेहनत के साथ लिखी है कोई किताब, या किसी ने फ़ोटोग्राफ़र है उसने पिक्चर्स को खींचा है, कोई म्यूज़िक किसी ने इंट्रोड्यूस करवाया है, तो कोई किसी की पेंटिंग है, किसी का आर्ट है, किसी के ग्राफिक्स हैं वेक्टर, या किसी ने कुछ डिज़ाइन किए हैं वेक्टर, तो उसके बाद किसी की कोई इमेजेस हैं, किसी की किसी ने कोई वीडियो बनाई है, किसी की कोई मूवीज़ हैं, किसी ने कोई फिल्म इंट्रोड्यूस करवाई है, कोई सॉफ्टवेयर है, किसी के प्रोग्राम है, तो ये सारी चीज़ें जो है ना मैं बता रहा हूँ, जिनके नाम ले रहा हूँ, ये सॉफ्ट फॉर्म में है, इनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती। तो इनको जब कॉपी लोग करते हैं उसको हम Copyright क्लेम कहते हैं। और अभी Copyright क्या होता है, मैंने Copyright क्लेम बता दिया आपको। Copyright क्या होता है कि Copyright जब आपने ये कोई मूवी बनाई है, कोई म्यूज़िक बनाया है, कोई फ़ोटो आपने खींची है, तो आप चाहते हैं कि यार मैं इसको इससे बेनिफिट उठा सकूं और कोई और इसको कॉपी ना करे। अगर कोई और कॉपी करे तो मेरी इजाज़त लेके करे, मुझसे इजाज़त ले या मेरे से मुझे वो कुछ रॉयल्टी पे करे, फिर मैं उसको ये इसकी अथॉरिटी दूँ, इसकी असेस दूँ, ठीक है। तो ये जो आप इसको सिक्योर कर लेते हैं अपनी पिक्चर्स को, अपनी किताबों को, अपनी बुक्स को, फ़ोटो को, सॉफ्टवेयर में जितनी भी चीज़ें हैं, painting, software programs, films, movie, images, कोई आर्ट पेंटिंग, तो इनको जब आप रजिस्टर करवा लेते हैं, आप इनका एक लाइसेंस ले लेते हैं ऑनलाइन, तो वो क्या होता है, वो Copyright आ जाता है, ठीक है। तो कोई और करेगा तो उसको आप Copyright क्लेम कर सकते हो, उस पर एक एक्ट है वो पास है, उसके ऊपर आप केस कर सकते हो। तो ये Copyright का छोटा सा कॉन्सेप्ट था, आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Good bye.